Hi everyone, my name is Seema. स्वागत है आप सभी का Chemistry Kaksha में। सो, इस वीडियो लेक्चर में आज हम बात करेंगे give the test to distinguish between following pair of electron. तो इससे पहले अगर हम बात करें, हम क्वेश्चन नंबर एट तक देख चुके हैं, एट क्वेश्चन देख चुके हैं ऑर्गेनिक, organic chemistry के, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर नाइन है organic chemistry का ही। तो इसमें हम बात करेंगे कि हम कैसे दो पेयर ऑफ कंपाउंड्स को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो Uppscmains में पूछे गए हैं। तो अगर हम बात करें gic और ashram paddhati की, तो gic एंड ashram paddhati के हमारे पास previous year question paper तो है नहीं, कोई रेफरेंस तो है नहीं किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो हम क्या कर रहे हैं, सिंपली uppcs ने uppcsmains में जो, अ, पेपर हुआ था, मेंस पेपर हुआ था, उसमें किस पैटर्न से क्वेश्चन पूछे गए हैं और किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग देख रहे हैं, ठीक है, कि हमारे सिलेबस में भी वो मैच कर रहे हैं। तो उस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी है कि gic और ashram paddhati में भी उसी टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएँ। तो इस टाइप का क्वेश्चंस पूछा हुआ है uppscmains में, तो पॉसिबिलिटी है कि gic या फिर ashram paddhati में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ओके, तो इस वीडियो में हम पांच पेयर ऑफ कंपाउंड्स की बात करेंगे। इसके अलावा अगर कोई कंपाउंड्स बचते हैं तो आपको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में आपको, अ, उसका सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। नेक्स्ट, अ, बात करते हैं इस वीडियो की। तो इसमें हम बात करेंगे कि प्रोपेनल और प्रोपेनॉन यानी कि एल्डिहाइड और कीटोनिक ग्रुप को आप कैसे डिफ्रेंशिएट करोगे। तो सिंपल है, इसमें क्या करना है कि this compound can be distinguish by using Tollens test. Tollens test से हम इसको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। प्रोपेनल जो है वो एक एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है और अगर हम बात करें प्रोपेनॉन की तो वो मेथिल कीटोन है। ओके, अगर हम बात यहाँ पर करें नेक्स्ट, तो ये क्या है, the structure of propanal and propanone are follow. तो देखिए ये सिंपल जो इस टाइप का जो क्वेश्चन होता है ये आप क्या कर सकते हो कि क्वेश्चन की लेंथ बढ़ाने के लिए लिख सकते हो कि अगर आपके पास जो क्वेश्चन है वो, अ, जितने वर्ड में पूछा गया है उतने आपके पास, अ, नहीं है अगर कंटेंट, तो आप इस तरह से भी उसको क्वेश्चन को बढ़ा सकते हो। लेकिन अगर आपके पास टेन मार्क्स में पूछा हुआ है, तीन पेयर ऑफ कंपाउंड दे दिए है और टाइम इतना नहीं है, तो आप सिंपली इस पूरे को क्या कर सकते हो, स्किप कर सकते हो, कोई नीड नहीं है लिखने की, आप मत लिखिएगा, ठीक है। सिंपल आप, अ, टू द पॉइंट लिखिए और रिएक्शन लिख के छोड़ दीजिएगा। ओके, कि propanal being a aldehyde reduce Tollens reagent और सिल्वर मिरर आपको वो मिलेगा। एंड प्रोपेनॉन की अगर हम बात करें, does not reduce Tollens reagent, ये प्रोपेनॉन है, प्रोपेनॉन। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं, ये देखिए रिएक्शन दे दी है यहाँ पर, रिएक्शन शो कर दी है सिंपली प्रोपेनॉल और ये क्या है प्रोपेनॉन, टॉलेंस रिएजेंट के साथ कोई सिल-, सिल्वर मिरर आपको नहीं मिलेगा। लेकिन अगर इसकी बात करें प्रोपेनॉल की, एल्डिहाइड की, तो टॉलेंस रिएजेंट के साथ क्या होता है, सिल्वर मिरर आपको मिलेगा और साथ ही क्या मिलेगा, प्रोपेनोइड आयन भी मिल रहा है, अमोनिया और वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो, निक-, रिलीज हो गए। तो इस तरह से आपने ये टेस्ट करके बता दिया। ओके, नेक्स्ट की अगर हम बात करें, नेक्स्ट क्या है, इथेनॉल और प्रोपेनॉल। तो इथेनॉल जो है वो I two N E के साथ रिएक्ट करके क्या बना देता है, येलो पीपीटी बना लेता है, आइडोफॉर्म बनाता है। और अगर हम बात करें प्रोपेनॉल नॉल की, तो प्रोपेनॉल जो है वो रिएक्ट नहीं करता है। तो सिंपली अगर इसके बाद ये एथेनॉल और प्रोपेनॉल है, अगर इसके बाद मेथेनॉल और प्रोपेनॉल भी होता है तो भी आप इसी टेस्ट से डिस्टिंग्विश कर सकते हो। सिंपली क्या होता है कि जो सी एच थ्री होता है, C H three C H two O H, तो ये जो है ये आइडोफॉर्म टेस्ट है वो देता है। क्यों देता है कि जब इसको ऑक्सीडेट, ये जो क्या होता है ऑक्सीडाइज होने के बाद क्या बना लेता है, C H three C H जो ये बना लेता है, और ये क्या होता है आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। तो दैट ये भी आपका क्या होता है आइडोफॉर्म टेस्ट देता है। अगर हम बात करें सिंपली इसमें ये होता कि आपका जो है इथेनॉल की C H three O H होता है और C two H five O H होता है, तो इनको भी आप सिंपली इसी से डिस्टिंग्विश कर सकते थे कि आपका जो है ये आपका आई टू एन ओ एच के साथ कोई आइडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा, ये नहीं देगा और ये आपका आइडोफॉर्म टेस्ट देगा। इसको भी ऐसे ही आप डिस्टिंग्विश कर सकते थे। ओके, तो नेक्स्ट अगर हम बात करें इथेनॉल की, तो इथेनॉल क्या हो रहा है, simply I two N O H के साथ रिएक्ट करके आइडोफॉर्म बना रहा है, येलो पीपीटी बन रही है उसकी। और अगर हम बात करें प्रोपेनॉल की तो वो वहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं शो कर रहा है, ठीक है, ऐसे भी लिख सकते हो। और इसके साथ मैंने अभी आपको बताया कि अगर यहाँ क्या होता है C H three O H भी होता है तो भी आप ऐसे ही लिखते हैं नो रिएक्शन। इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। अगर हम बात करें सेकेंड की, तो ये क्या है, बेंजल्डिहाइड और बेंजोइक एसिड को आपको डिस्टिंग्विश करना है। तो both can distinguish by using sodium bicarbonate test. तो सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट से हम बता सकते हैं। तो जो एसिड एसिडिक ग्रुप होने की वजह से इसमें देखिए बेंजोइक एसिड में एसिडिक ग्रुप होने की वजह से क्या होता है, सी ओ टू गैस रिमूव हो जाएगी और जो ये C two C O C O two gas निकलती है, इसी के बेसिस पे हम बताते हैं कि कौन सा बेंजोइक एसिड है और कौन सा बेंजल्डिहाइड है, ठीक है। तो देखिए क्या होगा, यहाँ पर जो बेंजोइक एसिड है इसमें सी ओ टू रिमूव हो रही है और जबकि ये वाली जो रिएक्शन है यहाँ पर नहीं होती है। तो इस तरह से हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि जो बेंजोइक एसिड है वो N A H C O three test देता है। जबकि अगर हम बात करें इसमें सिंपली बेंजल्डिहाइड की, तो बेंजल्डिहाइड ये अटैच नहीं देता है, तो यहाँ पर कोई रिएक्शन नहीं होगी। ओके, नेक्स्ट बात कर लेते हैं डी की। तो इसमें क्या है, बेंजोइक एसिड और एथिल बेंजोइट। तो सिंपल पहले की तरह होगा कि जो बेंजोइक एसिड है वो क्या कर रहा है कि वो N A H C O three के साथ रिएक्शन कर रहा है और सी ओ टू गैस रिमूव हो रही है, सी ओ टू गैस रिमूव हो रही है। और जबकि अगर हम बात करें ये सी ओ टू है यहाँ पर, ठीक है, सी ओ टू गैस रिमूव हो रही है। और अगर हम बात करें एथिल बेंजोइट की तो N A H H C O three, तो यहाँ पर क्या हो रही है, कोई रिएक्शन नहीं हो रही है। ओके, नेक्स्ट देख लेते हैं। तो इसमें क्या है, मेथिलामाइन और डाईमेथिलामाइन, यानी कि वन डिग्री अमीन और सेकेंडरी अमीन को कैसे डिस्टिंग्विश करोगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो इसके साथ जो ये रिएक्शन होती है कार्बिल अमाइन टेस्ट है ना, ये रिएक्शन भी इंपॉर्टेंट है। ओके, तो अगर हम बात करें methylamine being a primary amine give carbylamine test, ठीक है, कैसे होता है कि जब इसकी reaction on treatment with alcoholic K O H और chloroform followed by heating it give offensive odour of methyl isocyanide का बहुत ही मतलब ख़राब स्मेल वाली जो है वो गैस मिलती है मेथिल आइसोसाइना अच्छा मेथिल आइसोसाइनाइड इसमें मिलती है। तो देखिए ये क्या है, प्राइमरी अमीन है। प्राइमरी अमीन क्या करती है, ये रिएक्शन शो करती है प्राइमरी अमीन। तो ये यहाँ पर सिंपली क्या हो रहा है, C S three N H two और C S C L three chloroform और के ओ एच हीट जब दे रहे हैं तो इसमें क्या मिल रहा है, मेथिल आइसोसाइनाइड, ये साइनाइड है, मेथिल आइसोसाइनाइड, मेथिल आइसोसाइनाइड और के सी एल और एच सी एल, तो इसकी बहुत फॉल्स स्मेल होती है, ये होता है। अगर हम बात करें डाईमेथिलामीन की, तो ये क्या हो रहा है, बीइंग सेकेंडरी अमीन, ठीक है, ये टू डिग्री अमीन होता है, तो ये ये वाला टेस्ट नहीं देते, तो यहाँ पर क्या होती है, नो रिएक्शन आप यहाँ पर लिख सकते हो। ओके, नेक्स्ट अगर हम बात करें इथेनॉल और फिनॉल की, तो इसको भी हम कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। सिंपली अगर हम बात करें कि जो इथेनॉल होता है वो अभी हमने देखा है कि इथेनॉल इसके साथ देखिए, और इसके साथ क्या होता है, आई टू, तो क्या करता है कि इसके साथ रिएक्ट कर लेगा और क्या बनाएगा, आइडोफॉर्म बनाएगा, ठीक है। जबकि अगर हम बात करें फिनॉल की, तो फिनॉल जो है एन ई वाई, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, एन ई वाई भी लिख सकते हो और N E H I two भी लिख सकते हो, ठीक है, एक ही बात है, ये ऐसे भी आप लिख सकते हो उसको, ठीक है। तो फिनॉल जो है एन ए ओ आई के साथ कोई रिएक्शन नहीं करता है, जबकि आपका क्या होता है, इथेनॉल आइडोफॉर्म डैश देता है, येलो प्रेसिपिटेट मिलता है इसका, तो ये ये रिएक्शन देता है। तो इस तरह से आपको इस टाइप के क्वेश्चन जो है वो सॉल्व करने होते हैं। इसके अलावा अगर कोई बचता है तो वो आप कमेंट करके एक बार बता सकते हो, उस पर भी आपको नेक्स्ट वीडियो में हम उस पर भी बात कर लेंगे। इसके साथ ही आपसे एक और चीज़ थी कि आप इसकी जो प्रिपरेशन कर रहे हो gic की, तो gic का Chemistry का जो पोर्शन है वो तो कर ही नहीं है, सभी कर रहे होंगे ऑप्शनल सब्जेक्ट, लेकिन इसके साथ ही जो हिंदी का है वो काफ़ी ज़्यादा उसके साथ प्रॉब्लम्स आ रही हैं। तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप ही के साथ आ रही है, सभी के साथ प्रॉब्लम है हिंदी को लेके। तो हिंदी में आपको क्या करना है, आप जानते भी होंगे कि फिफ्टी मार्क्स का जो आपका है वो व्याकरण है और उसके अलावा जो फिफ्टी मार्क्स का है एसे है। तो उसकी जो प्रिपरेशन के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगी कि how to prepare Hindi for gic mains। तो आप gic mains के लिए कैसे हिंदी को प्रिपेयर करो, या फिर एसे की प्रिपरेशन आप किस तरीके से कर सकते हो और इतना कम टाइम बचा हुआ है कि सिलेबस के साथ हिंदी को कैसे मैनेज करें, ठीक है। अगर आपको चाहिए तो आप बता सकते हो कि उसके ऊपर एक वीडियो बना देंगे, डिटेल वीडियो, सो that कि आपको थोड़ा सा कुछ टिप्स मिल जाएं, कुछ पॉइंट्स आपको मिल जाएं कि आप थोड़े कम टाइम में आप हिंदी को कैसे थोड़ा सा अपना अच्छा कर सकते हो, क्योंकि हिंदी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाली है आपके सिलेक्शन में, ठीक है। क्योंकि आपको पता है कि आपका जो Chemistry है वो थ्री हंड्रेड मार्क्स का है, ओके, थ्री हंड्रेड मार्क्स का है और उसमें से हंड्रेड जो मार्क्स हैं प्लस होगा किसका, हिंदी का। तो ये हिंदी के जो मार्क्स हैं ना, ये काफ़ी बड़ा रोल प्ले करने वाला है आपके सिलेक्शन में, तो आप इसको छोड़ नहीं सकते, इसको बिल्कुल मत छोड़िए। इसकी तैयारी काफ़ी मतलब कम समय में भी आप इफेक्टिव कर सकते हो, ठीक है। वो कैसे करेंगे वो हम वीडियो में बात कर लेंगे इस बारे में। तो I hope आपकी तैयारी जो है वो बहुत अच्छी चल रही होगी, आप तैयारी अच्छी करते रहिए। काफ़ी कम टाइम बचा है, अब ज़्यादा टाइम नहीं बचा है एग्ज़ाम में, तो प्रिपेयर करते रहिए। All the very best, thank you.